सागर से हमारे संवाददाता अनिल वर्मा की रिपोर्ट। एसपी स्क्वाड ने पकड़ा जुआ, सत्रह जुआरियों के साथ किए डेढ़ लाख रुपए नकद जब्त। पिछले कुछ समय से थाना गढ़ाकोटा के अंतर्गत ग्राम रेगुआ में रमना रोड ग्राम खैजरा के समीप आरोपी फिरोज खान द्वारा बड़े स्तर पर जुआ खिलाने की सूचना मिल रही थी। पुलिस अधीक्षक सागर अमित सांगी द्वारा अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक बीना विक्रम सिंह के नेतृत्व में टीम गठन कर थाना गढ़ाकोटा क्षेत्र अंतर्गत रेगुआ रमना रोड पर स्थित खैतरा खेत में जुआ फड़ पर रेड कार्रवाई की गई। मौके से सत्रह आरोपियों को स्पेशल टीम द्वारा गिरफ्तार कर उक्त आरोपियों से करीब एक लाख इक्यावन हजार तीन सौ रुपए नगद, अठारह मोबाइल फोन, दो मोटरसाइकिल, दो फोर व्हीलर, एक गामा, एक रोनाल्ड स्क्वाड कार, ताश के पत्ते सहित जब्त कर जुआ एक्ट के तहत गढ़ाकोटा थाने में प्रकरण पंजीबद्ध किया। पुलिस अधीक्षक द्वारा गठित की गई। रायसेन बम्होरी से हमारे संवाददाता तारकेश्वर शर्मा की रिपोर्ट। रायसेन जिले में लकड़ी चोरों के हौसले बुलंद, क्योंकि अधिकारियों की मिली भगत से ही लकड़ी चोर फल फूल रहे हैं। जंगल कटाई को लेकर तमाम खबरें आती हैं, लेकिन बम्होरी रेंजर राजाराम इक्के ने जब से बम्होरी रेंज का भार संभाला है, तब से लकड़ी चोरों की सामत आ गई है। अवैध लकड़ी को लेकर दहशत में बने हुए हैं लकड़ी चोर। अपनी दबंगाई से लकड़ी तो काट लाए, बैलगाड़ी में भरकर रात्रि करीब एक बजे सलैया बम्होरी की ओर आ रहे थे, तभी बम्होरी रेंजर रामाराम राजाराम इक्के द्वारा रात्रि गश्त के दौरान गोपनीय सूचना मिलने पर उन्होंने लकड़ी चोरों के खिलाफ जबरदस्त कार्रवाई की। मिली जानकारी से लकड़ी चोर बैलगाड़ी लकड़ी लेकर सलैया बम्होरी आ रहे थे। टीम ने सलैया की ओर बिलोरो गाड़ी से निकल गए तो रास्ते में बैलगाड़ी से लकड़ी चोर पकड़े गए। तभी बिलोरो गाड़ी की लाइट देखकर लकड़ी छोड़ बैलगाड़ी छोड़कर भाग गए। दतिया से हमारे संवाददाता रवि दीप लिटोरिया की रिपोर्ट। महिला बाल विकास मंत्री इमरती देवी पहुंची दतिया। गुना से लौटते समय थोड़ी देर के लिए सर्किट हाउस में रुकी इमरती देवी। कलेक्टर रोहित सिंह सहित जिले के कई अधिकारियों ने सर्किट हाउस पहुंचकर इमरती देवी से मुलाकात की। इमरती देवी के अंधे अधिकारियों से शासन की योजनाओं के लिया फीडबैक। दतिया से हमारे संवाददाता रविदीप लिटोरिया की रिपोर्ट। अशोकनगर गुना से हमारे संवाददाता राकेश जैन की रिपोर्ट। मौसम परिवर्तन का फसलों पर असर। देर रात बरसी आसमान से आफत, चने और बेर के आकार के गिरे ओले। ओले गिरने से फसलों को 50 परसेंट से अधिक नुकसान, चना और सरसों की फसलों को अधिक नुकसान। चंदेरी क्षेत्र में महोली, मामोन, नयाखेड़ी, भंडारी भंडारी, पिपरौद आदि गांव के आसपास अधिक नुकसान है। और वहीं पर कुशवाहा समाज की जो सब्जी लगी हुई थी वो सब्जियों को भारी नुकसान है और ओलावृष्टि से पक्षियों की हुई मौत।